हेलो स्टूडेंट्स, हमने पिछले वीडियो में कुछ वर्ड्स की बात की थी जो इस चैप्टर में हमारे काम आने वाले हैं और उनका हिंदी मीनिंग समझा था और किस तरह से इस चैप्टर में वो इस्तेमाल होने वाले हैं, किस कॉन्सेप्ट में उन हमने उनको पढ़ना है, ये भी हम कर चुके थे। कुछ और वर्ड हैं जैसे लेगुमिनस प्लांट्स, यानी फलीदार पौधे जो होते हैं उन्हें हम कहते हैं लेगुमिनस प्लांट्स। नोड्यूल्स ग्रंथिकाएँ, ये जो लेगुमिनस प्लांट होते हैं यानी फलीदार जो पौधे होते हैं, इनकी जड़ों में छोटी-छोटी ग्रंथियां होती हैं यानी गांठें होती हैं। उनमें कुछ बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो नाइट्रोजन को फिक्स करने का काम करते हैं, यानी एनवायरनमेंट में जो नाइट्रोजन है उसको प्लांट के यूजेबल पार्ट्स में वो कन्वर्ट कर देते हैं, इसलिए वो हेल्प करते हैं और प्लांट्स उन्हें फूड प्रोवाइड कराता है और वो, वो प्लांट को फूड प्रोवाइड कराते हैं। इस तरह की जो रिलेशनशिप होती है उसे सिम्बायोटिक रिलेशनशिप कहते हैं, यानी सहजीविता, एक दूसरे पर निर्भर करते हुए जीना। ऐसे बहुत सारे एनिमल पाए जाते हैं जो एक साथ रहते हैं और एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं। उसके बाद है कंस्टिट्यूएंट्स। कंस्टिट्यूट का मतलब होता है पार्ट्स या फिर जिन चीज़ों से मिलकर के कोई चीज़ बनी हो। जैसे हम कह सकते हैं कि मिट्टी किस किस चीज़ की बनी हुई है, सिलिकॉन और ऑक्सीजन की, तो ये उसके कंस्टिट्यूएंट्स हैं। उसके बाद कंपाउंड। कंपाउंड होता है उन कंस्टिट्यूट का कॉम्प्लेक्स फॉर्म, यानी हम कह सकते हैं सिलिकॉन ऑक्साइड, ये मिट्टी का फॉर्मूला बनता है, यानी हम इसे कंपाउंड कह सकते हैं जो किन किन चीज़ों से मिलकर के बना है, सिलिकॉन और ऑक्साइड। टेस्ट ट्यूब, परख नली। आपने, अ, साइंस लैब में कभी न कभी ये ज़रूर सुना होगा, टेक ए टेस्ट लैब, यानी, अ, टेस्ट ट्यूब। तो वो होता है एक पाइप शेप की एक स्ट्रक्चर होती है ग्लास की बनी हुई, जो एक तरफ से बंद होती है और एक तरफ से ओपन होती है। लाइम वाटर, लाइम वाटर चूने का पानी। आपने घरों में जो सफ़ेदी की जाती है वो ज़रूर सुनी होगी, वो सफ़ेदी चूना होती है और उसमें अगर हम पानी मिला दें तो वो वाइट, अ, एक तरह से वाइट सॉल्यूशन बन जाता है, उसे हम कहेंगे चूने का पानी। मड पॉट, मड पॉट होता है मिट्टी के बर्तन, मिट्टी के बर्तनों को मड पॉट कहा जाता है। कंसंट्रेटेड, कंसंट्रेटेड का मतलब होता है कोई भी ऐसा सॉल्यूशन जिसमें घुली हुई चीज़ की मात्रा ज़्यादा हो, जैसे हम नमक घोलते हैं एक किसी गिलास में, मान लीजिए एक गिलास में हमने एक चम्मच को घोला है, दूसरे गिलास में पानी उतना ही लिया लेकिन दो चम्मच नमक के घोल दिए, तो जो दूसरा गिलास होगा जिसमें दो चम्मच हमने घोले हैं वो कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन कहलाएगा as compare to first one. यानी ऐसा सॉल्यूशन जिसमें अमाउंट घुले हुए यानी सॉल्यूट का अमाउंट ज़्यादा हो, कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन। उसके बाद एक्सट्रीम कंडीशन, सख्त परिस्थितियाँ। ऐसा पाया गया है कि कुछ बैक्टीरिया, कुछ वायरसेस बहुत टफ कंडीशन में भी रह जाते हैं, मतलब जीवित रह जाते हैं, और उस तरह की कंडीशन को एक्सट्रीम कंडीशन कहा जाता है। जैसे ज्वालामुखी के अंदर आपने आ, बहुत टेम्परेचर होता है, उसमें भी ये जीव पाए जाते हैं। आसमान में जहाँ ऑक्सीजन है ही नहीं, वहाँ पर भी ये जीव पाए जाते हैं। समुद्र के बिल्कुल गहराइयों में जहाँ ना लाइट है और ना ही ठीक से हवा है और कुछ भी नहीं है, वहाँ पर भी ये जीव पाए जाते हैं। यानी एक्सट्रीम कंडीशन में ये जीवित रह सकते हैं। कुछ और इम्पोर्टेंट facts हैं, इंफॉर्मेशन है जो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे। जैसे सबसे पहले है Microorganism. Microorganism क्या होते हैं? लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं। ऑर्गेनिज्म का मतलब जीव होता है, माइक्रो का मतलब सूक्ष्म जीव, ठीक है। सूक्ष्म जीव वो which are very small and can't be seen by naked eye. बहुत छोटे जीव होते हैं जिन्हें हम अपनी आ, अकेली आंखों से नहीं देख सकते, उन्हें देखने के लिए किसी न किसी इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करना पड़ता है जिसे हम माइक्रोस्कोप कहते हैं। और इन Microorganism को दूसरा नेम दिया जाता है माइक्रोब्स। ये सिंपल नेम है, जैसे हम आ, नेम निकाल देते हैं किसी का, ऐसे ही माइक्रोब्स कहा जाता है इनको, लेकिन ये साइंटिफिक नेम है। Bacteria, bacteria are the microorganism which are present almost everywhere and are smaller in size. Bacteria वो Microorganism होते हैं जो लगभग हर जगह मौजूद होते हैं और बहुत छोटे होते हैं साइज में। Soil fertility, it means to enrich the soil with nutrients and especially nitrogen. मिट्टी को नाइट्रोजन प्रोवाइड कराना ताकि उसमें प्लांट के ग्रोथ के लिए ज़रूरी चीज़ें मौजूद रहें, ये सॉइल फर्टिलिटी कहलाता है। अगर मिट्टी में वो चीज़ें मौजूद है तो हम उसे फर्टाइल सॉइल कहेंगे, और अगर नहीं है तो इसे फर्टाइल नहीं कहेंगे। It is done by some bacteria and the green blue algae. ये छोटे-छोटे बैक्टीरिया की हेल्प से जो है अपने आप को एनरिच करती है मिट्टी। जिस मिट्टी में ये बैक्टीरिया कम होते हैं वो मिट्टी क्या हो जाती है, बंजर हो जाती है।
Microbes, the other name of microorganism. अभी अभी हमने बताया था माइक्रोब दूसरा नेम होता है Microorganisms के लिए। स्पेलिंग को कम करने के लिए माइक्रोब्स बोला गया है यहाँ पे। Antibodies, when a disease carrying microbes enter our body, body produce antibiotics to fight the invader. Invader का मतलब होता है वे चीज़ें जो रोग को फैलाने का काम करती है, यानी जिनकी वजह से रोग होता है। एंटीबायोटिक्स हमारे शरीर के द्वारा प्रोड्यूस की जाती है। जब हम बीमार हो जाते हैं, कोई वायरस या कोई बैक्टीरिया या माइक्रोब्स हमारे शरीर में एंटर कर जाता है, तब हमारा शरीर उससे बचने के लिए कुछ अंदर से ही सेल्स प्रोड्यूस करता है जिन्हें एंटीबायोटिक कहते हैं। अगला है fermentation. The process of conversion of sugar into alcohol is known as fermentation. Sugar को अल्कोहल में चेंज करने की जो प्रोसेस होती है उसमें कुछ बैक्टीरिया ऐड करने पड़ते हैं, यानी शुगर में कुछ बैक्टीरिया हमें ऐड करने पड़ते हैं। तो एक बायोकेमिकल प्रोसेस होती है जिससे शुगर अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता है और इस प्रोसेस को फर्मेंटेशन कहते हैं। कम्युनिकेबल डिजीज, ऐसी बीमारियाँ जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलती हैं। Separate from an injected person to infected person to a healthy person through air, water, food और फिजिकल कॉन्टैक्ट। ये इस तरह की डिजीज जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैलती हैं उन्हें कम्युनिकेबल डिजीज कहते हैं। उसके बाद है lactobacillus. The bacteria present in curd is called as lactobacillus. दही यानी कर्ड, दही में जो बैक्टीरिया प्रेजेंट होता है जिसकी वजह से ऐसा टेस्ट आता है उसका, वो लैक्टोबैसिलस कहलाता है। उसके बाद है वैक्सीन, वैक्सीन या फिर वैक्सीन कह सकते हैं उसको। ये होती है it is a dead weakened microbes which is introduced in a healthy body. ये एक प्रोसेस है, फॉल्स प्रोसेस। इसमें हम क्या करते हैं, कमजोर कीटाणुओं को शरीर के अंदर एंटर करवाते हैं ताकि शरीर उससे लड़ने के लिए ए एंटीबायोटिक तैयार कर ले और शरीर को लगेगा कि ये कीटाणु एक्चुअली में क्या है, बहुत कमज़ोर हैं। शरीर जो है अपने आप को मोटिवेट करेगा, फिर वो कंटिन्यूसली जो स्ट्रॉन्ग बैक्टीरिया है उनको भी ख़त्म कर देता है और ये प्रोसेस वैक्सीनेशन कहलाती है। Nitrogen fixation, the process of conversion of atmospheric nitrogen into nitrites and nitrates.
नाइट्राइट और नाइट्रेट्स ये दो चीज़ें ज़रूरी होती है, नाइट्रोजन से रिलेटेड हैं पौधों को अपनी ग्रोथ के लिए, लेकिन एनवायरनमेंट में ये प्रेजेंट नहीं होती। इनको चेंज करते हैं कुछ बैक्टीरिया। जैसे हमने लेग्यूमिनस प्लांट्स की बात की थी जिनकी जड़ों में गांठें होती है, उन गांठों में बैक्टीरिया पाए जाते हैं और कौन से? राइजोबियम बैक्टीरिया। वो उस नाइट्रोजन को नाइट्रोजन ऑक्साइड में चेंज कर देते हैं और नाइट्राइट्स में चेंज कर देते हैं। ये प्रोसेस नाइट्रोजन फिक्सेशन कहलाती है। Food poisoning, some microbes that grow on our food may produce toxic substance. अभी अभी हमने बात की थी कि शुगर को अल्कोहल में चेंज किया जा सकता है by the help of bacteria. तो कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो शुगर को या फिर खाने में जो ग्लूकोज प्रेजेंट है उसको चेंज कर देते हैं इनकम्प्लीट कार्बन डाइऑक्साइड में, यानी कार्बन मोनोऑक्साइड में चेंज कर देते हैं, जो हमारे शरीर के लिए क्या होती है? जहर होती है, यानी पॉइजन होती है, और उससे हमें सीरियस इलनेस या फिर इवन डेथ भी हो सकती है। हम बहुत ज़्यादा बीमार पड़ सकते हैं, हमारी मृत्यु भी हो सकती है। इसलिए जितना हो सके हमें फूड को फ्रेश ही खाना चाहिए। बासी खाना खाने से ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो आज के लेक्चर में इतना ही। कल हम इसको टेक्स्ट बुक से रीड करेंगे। Okay, all the best.